HELLO NAMASKAR, आप सभी का स्वागत करते हैं फिर से एक नए स्टडी ब्लॉग में। तो कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बिल्कुल अच्छे होंगे, मस्त ज़बरदस्त जिंदाबाद होंगे। आज का जो वीडियो होने वाला है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है गाइस, इसलिए आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए शुरू से लेके लास्ट तक देखिएगा। सो, आज का इस वीडियो दरोगा एस्पिरेंट्स इंटरव्यू लेने वाले हैं, उनका क्या सफ़र रहा इस या बाईस सौ तेरह जो पोस्ट आया उसमें क्या स्ट्रेटेजी रहा और किस तरह से उन्होंने तैयारी की, उसी के रिलेटेड ये वीडियो आप लोग को देखने के लिए मिलेगा। स्टडी ब्लॉग है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ब्लॉग है गाइस, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए आइए शुरू करते
आपका स्वागत है सर आनंदम ब्लॉग्स यूट्यूब चैनल पर। सर थोड़ा सा पहले आप अपने एजुकेशन बैकग्राउंड के बारे में बता दीजिए सर। क्या
हैं सबको धन्यवाद। मेरा नाम दीपक कुमार मिश्रा है और मैंने ग्रेजुएशन में बीटेक किया हूँ। उसके बाद मैंने सिविल सर्विसेज की तैयारी शुरू किया और बीपीएससी और बिहार एसआई और यूपीएससी का मैं एस्पिरेंट रहा हूँ। वर्तमान में मैं बीपीएससी बिहार एसआई दोनों में क्वालिफाई हो चुका हूँ, बट बीपीएससी का फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ है। वर्तमान में मैं बिहार एसआई में ज्वाइनिंग कर चुका हूँ रेल मुजफ्फरपुर में।
सर उससे पहले क्या और बैकग्राउंड था क्या, अगर फैमिली के पर्पज़ से सर बैकग्राउंड देखें तो?
मैं एक साधारण परिवार से ही आता हूँ। मेरे पिताजी किसान हैं, मैं चार भाई हूँ, मैं तीसरे नंबर का हूँ। दो भाई मेरे पढ़ाई करने के बावजूद अपने बिजनेस में लगे हुए हैं और मेरा छोटा भाई है, अभी वो पढ़ाई कर रहे हैं।
सर बहुत सारे नॉर्मल स्टूडेंट का ये सवाल रहते हैं, क्या हम नॉर्मल स्टूडेंट कैसे पास कर सकते हैं सर?
बिहार एसआई कोई बड़ी चीज़ नहीं है, चाहे कोई भी एग्ज़ाम ऐसा बड़ी चीज़ नहीं है, आप आराम से पास कर सकते हैं। बस इसके लिए सही रणनीति होनी चाहिए, उसके लिए आपको लगातार परिश्रम करने की ज़रूरत है।
कब से कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं सर?
मैंने 2016 में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया था और उसके बाद मैं 2017 से इस फील्ड में आया हूं और मैं 2017 से लगातार बिहार एसआई और बीपीएससी और यूपीएससी का प्री मेंस दे रहा हूं। और 2017 में तो मैंने बिहार एसआई का जो आया था 1717 का एग्ज़ाम वैकेंसी, उसमें मैंने प्री मेंस और फिजिकल पास किया था। 2446 में भी प्री मेंस और सॉरी 1717 में मैंने प्री मेंस रनिंग पास नहीं कर पाया था। 2446 में मैं मेरिट आउट हुआ हूँ और वर्तमान में 2213 में मैं फाइनल रूप से सिलेक्शन हो चुका है।
सर स्टार्टिंग से टारगेट क्या दरोगा ही था या और कुछ था?
नहीं, मैं बीपीएससी का एक्सपीरियंस प्रॉपर तरीके से मैं बीपीएससी अभी लगातार मेंस लिख रहा हूँ, फाइनल रूप से सिलेक्ट नहीं हुआ हूँ। उसके बाद बाद में ही ये मेरा थर्ड जो चॉइस होता है, मैं यूपीएससी का पहला मेरा प्रेफरेंस रहा है, उसके बाद बीपीएससी का और लास्ट में मैंने बीपीए बिहार एसआई को रखा था, बट मैंने लगातार तीनों का एग्ज़ाम दिया हूँ, तो इसको आप कह सकते हैं कि हाँ मैं बिहार एसआई का भी मैं प्रॉपर तैयारी कर रहा हूँ।
अभी जो बीपीएससी का पेपर था सर उसमें भी थे?
जी, मैंने एग्ज़ाम दिया है, अच्छा गया है, होपफुली हो जाना चाहिए प्रीलिम्स। और इससे पहले मैं सिक्सटी सेवन्थ का भी मेंस दिया हूँ, सिक्सटी फिफ्थ का भी दिया हूँ, सिक्सटी सिक्स मेरा क्लियर नहीं हुआ था, सिक्सटी फोर और सिक्सटी थर्ड लगातार मैं देता रहा हूँ मेंस। फाइनल रूप से सिलेक्शन बीपीएससी में नहीं हुआ है, बिहार एसआई का अभी मेरा हुआ है।
अभी सर बीपीएससी का पेपर दे कर आए सर, उसके लिए बहुत सारा ढेर सारी शुभकामनाएं हैं।
Thank you.
जैसे बहुत सारे बच्चे दरोगा का तैयारी कर रहे हैं सर, उनको कौन कौन सा बुक पढ़ना चाहिए सर?
देखिए, जो मैंने बताया कि मैं बीपीएससी का एस्पिरेंट रहा हूँ तो मैंने परीक्षा वाणी और दृष्टि की किताबें मैंने प्रेफर किया है। बट परीक्षा वाणी एक बेहतर बहुत अच्छी बुक है, आप उसको यूज कर सकते हैं, बहुत अच्छी बुक है, थोड़ी सी एडवांस है। बट आपको मैं अगर मेरे से पूछा जाए कि पढ़ाई क्या करना चाहिए तो मैं परीक्षा वाणी बुक को बहुत अच्छे से सजेस्ट करूँगा। आप उसको पढ़िए, टाइम दीजिए प्रॉपर तरीके से उसको। और उसके बाद आप प्रैक्टिस सेट की बात करें तो आप प्रैक्टिस सेट बनाने से पहले आप घटना चक्र की किताब, प्रैक्टिस सेट की बात करें तो आप प्रैक्टिस सेट बनाने से पहले आप घटना चक्र की किताब आती है, सब सेपरेट सेपरेट है, जिस जो प्रीवियस ईयर का पेपर होता है उसको आप अच्छे से बनाइए।
और सर अगर हम प्रैक्टिस सेट की बात करें तो प्रैक्टिस सेट सर कौन लगाना चाहिए, कब लगाना चाहिए सर, और प्रैक्टिस सेट का क्या रोल रहता है सर एग्ज़ाम में, उसके बारे में सर आप थोड़ा सा बताइए सर।
ये प्रैक्टिस सेट का बहुत अहम रोल हो रहता है। आ, मैं कोई भी प्री हो चाहे मेंस हो, अगर कोई भी एग्ज़ाम मैं देने जाता हूँ तो सबसे पहले मैं ये कोशिश करता हूँ कि चाहे कहीं से भी कोई भी कोचिंग का मटेरियल मिल जाए जो प्रैक्टिस सेट टाइप का हो, या कोई बुक मार्केट भी आती है, आप जैसे कि प्लेटफॉर्म की किताब खरीद सकते हैं, और भी कोचिंग संस्थान के जो मटेरियल्स आते हैं स्पेशली जो प्रैक्टिस सेट होते हैं उसको आप प्रेफर कर सकते हैं। मैं एग्ज़ाम से पहले लगभग सौ प्रैक्टिस सेट बना लेता हूँ। तो ये बहुत अच्छी है। एक्चुअली क्या होता है कि जब आप टेस्ट मैच खेलते हैं तो आपको अधिक से अधिक बॉल फेस करने की आदत होनी चाहिए, या वनडे खेलते हैं तो आपको फास्ट खेलना ज़रूरी होता है, टी ट्वेंटी उससे भी फास्ट होता है। तो आपको क्वेश्चन का प्रैक्टिस कितने समय में कैसे करना होता है ये प्रैक्टिस सेट से ही डिसाइड होता है। तो इसलिए प्रैक्टिस सेट आप डेली बनाइए, मेरे इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। जिस मान लीजिए आप कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं, टॉपिक पढ़ने के बाद आपने उसका जो भी बैकग्राउंड होता है, जो भी उसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन होता है, जो आपको आपने उसका कलेक्शन कर लिया है, तो उसको आप यूज कैसे करेंगे, तो उसका एक बेहतर सोर्स है या बेहतर माध्यम है उसका प्रैक्टिस सेट बनाना। तो इसके लिए आपको घटना चक्र पढ़ना चाहिए, उस टॉपिक से रिलेटेड पर्टिकुलर मिल जाता है।
जैसे सर अभी यूट्यूब आ गए हैं या बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म आ गए हैं सर, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे सर, यूट्यूब से बच्चों को किस तरह पढ़ाई कर?
नहीं नहीं, यूट्यूब टेक्नोलॉजी हार्ड नहीं हार्ड नहीं बनाता है ज़िंदगी को, आसान बनाता है टेक्नोलॉजी। अगर जी इजी हो गया है, बट उसका सही इस्तेमाल होना चाहिए। इंटरटेनमेंट भी बहुत ज़रूरी है, तो आप आ, जैसे कि आप शॉर्ट्स वीडियोस वगैरह देख सकते हैं, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है, आप मूवीज़ देख सकते हैं, सभी आप आराम से जो भी काम कर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है। बट ये ध्यान देना होना चाहिए कि एडिक्शन नहीं होना चाहिए। आप यूट्यूब पे चाहे फेसबुक चला रहे हैं तो आप लगातार उस पर समय व्यतीत कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप सोशल मीडिया साइट्स पे रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट उसका सही इस्तेमाल होना चाहिए।
सो आई होप आप लोग को अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे फिर से किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद। बाद बाकी सबको लव यू रहेगा।